तो क्या हाल चाल भाई लोग, कैसे हो आप लोग? Guys finally Oppo Find X India के अंदर लॉन्च हो चुका है। यहाँ पे Oppo ने इस फोन की प्राइसिंग इंडिया मार्केट्स में रखी है साठ हजार रुपए। अब भले ये दुनिया का सबसे बेस्ट फोन हो, भले ही इस फोन में सबसे ज्यादा स्क्रीन टू बॉडी रेशियो, भले इस फोन में आप लोगों को सबसे बेहतरीन कैमरास देखने को मिलते हैं, लेकिन दोस्तों इस फोन में भी हर फोन की तरह कुछ चीजें हैं जो कि आप लोगों को मजबूर कर सकती है इस फोन को ना लेने के लिए। तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को देने वाला हूँ कुछ reasons to not buy Oppo Find X। तो आओ फिर स्टार्ट करते हैं बिना कोई बकवास किए जल्दी से इस वीडियो को। मैं हूं ऋषभ और आप लोग देख रहे हो ऋषभ टेक। तो सबसे पहले यहाँ पे कुछ ज़रूरी बातें जो कि आप लोगों को जाननी बहुत ही ज़रूरी है इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले। और हाँ, ये मैं हर reasons to not buy वाली वीडियोस में आप लोगों को बताता हूँ। और सच बताऊँ तो यहाँ मुझे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आती हैं या फिर नहीं, पर फिर भी मेरे दोस्त यहाँ पे मेरा काम है आप लोगों को समझाना और आप लोगों का काम है एक कान से सुनना एक कान से निकालना। लेकिन खैर जो भी है, लेकिन दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है यहाँ पे हर फोन में यार कुछ ना कुछ खूबी होती है, कुछ ना कुछ खामी होती है। सो गाइस जितनी ज़रूरी यहाँ पे आप लोगों को फ़ोन की खूबी जाननी होती है यार, उतनी ज़रूरी आप लोगों को किसी भी प्रोडक्ट या फिर फोन की बात कर लो, खामी जाननी भी होनी चाहिए। खैर अब जो भी है, लेकिन गाइस अब बात कर लेते हैं reason number one to not buy Oppo Find X। So guys सबसे पहले यहाँ पे मैं बातें करना चाहता हूँ इस फोन की इस मैकेनिज्म के बारे में। नो डाउट यार यही एक मैकेनिज्म है जिसकी वजह से ये फोन इतना ज़्यादा यूनिक बनता है और यही एक चीज़ है जो कि इस फोन को अलग बनाती है मार्केट में मौजूद किसी भी और फोन से। और सच कहूँ तो गाइस यार ये डिजाइन इस बात को भी एक्सप्रेस करता है कि Oppo के पास कितनी ज़्यादा इनोवेशन की कैपेबिलिटी है। लेकिन भाई साहब यार हमेशा की तरह इस चीज़ के भी कुछ ड्रॉबैक्स हैं। अब जैसे कि आप लोगों को पता होगा यार बहुत ही पुरानी कहावत है और यूट्यूब में भी ये बात काफी टाइम से चल रही। इवन अगर बात करूं सबसे पहले वीवो ने जब अपना एपेक्स कॉन्सेप्ट फोन दिखाया था, मतलब यार मूविंग पार्ट फोन्स में काफी ज्यादा बेकार चीज मानी जाती है और मतलब ये फोन की रगडनेस को कम करती है, ड्यूरेबिलिटी को कम करती है। तो अब अगर मैं अपनी बात कुछ एग्जांपल्स के साथ आप लोगों को बताने की कोशिश करूँ तो जैसे कि आप लोगों को पता है यहाँ पे कोई भी आप लोगों को फिंगरप्रिंट देखने को नहीं मिलता और इस वजह से जब भी आप लोग अपने फोन को ऑन करोगे, अगर बंदा दिन में सौ बार अपने फोन को ऑन करता है तब ये मैकेनिज्म सौ बार ऊपर नीचे होगा, या फिर पता नहीं बंदा दिन में कितनी बार अपनी फोटोज खींचता है, लोगों की फोटोज खींचता है, तो पता नहीं ये कितनी बार ये मैकेनिज्म काम करेगा दिन में। और एट the end आप लोग ये बात मानो या फिर ना मानो, लोग काफी ज्यादा सवाल उठाने वाले हैं कि कब तक इसकी लाइफ होगी इस मैकेनिज्म की, कब तक ये ऊपर नीचे हो पाएगा। वैसे माफ करना यार बैकग्राउंड में बच्चा रो रहा है तो उसकी नॉइज आ सकती है, लेकिन दोस्तों चलो ठीक है, ये काफी ज्यादा ड्यूरेबल है, हम सब ने मान लिया। पर भाई साहब ये इंडिया है और इस बात के काफी ज्यादा चांसेस है जिस वक्त आप लोग इस फोन से फोटोज खींच रहे हो, जब ये मैकेनिज्म ऊपर है उस वक्त ये फोन गिर जाए। और वैसे आप लोगों को बता दूं इस फोन की बॉडी सुपर स्लिपरी है और इस वजह से भी इस फोन के आपके हाथ से छूटने के काफी ज्यादा चांसेस होते हैं। अब वैसे आप लोगों को बता दूं यहाँ पे जो केस भी बनेंगे इस फोन के वो तीन साइड से ही कवर कर पाएंगे इस फोन को और ऊपर से खुले होंगे, तो आखिर में तो भाई साहब ये मूविंग पार्ट हमेशा के लिए एक्सपोज्ड ही रहेगा। और हाँ वैसे हमने तो अब इस बात के ऊपर डिस्कस ही नहीं किया कि हम इंडियन के फोन्स के साथ क्या क्या प्रॉब्लम्स आती है, चाहे आप लोग बात कर लो होली के कलर्स की, धूल मिट्टी की। भाई साहब आप बस एक बार इमेजिन कीजिए आपके साठ हजार रुपए के चमचमाते Oppo Find X पे और खासकर इस मैकेनिज्म में गलती से रंग, धूल, मिट्टी कुछ भी चला जाए यार आप बस एक बार इमेजिन करना कि कितने पैसे मांगने वाला है Oppo आपके इस मैकेनिज्म को रिपेयर करने के लिए। और वैसे भी भाई साहब अभी तक तो Oppo ने इस बात को भी क्लियर नहीं किया है कि इस मैकेनिज्म की रिपेयर कॉस्ट होगी कितनी। खैर अब जो भी है, लेकिन गाइस ये थोड़ा सा लंबा रीजन था। आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं अगले रीजन के बारे में, to not buy Oppo find X. तो हाँ, यहाँ पे आप लोग को बता दूं अगला भी एक बहुत बड़ा रीजन है इस फोन को ना लेने का। और अगेन यहाँ पे Oppo ने भी आईफोन वाली गलती कर दी। मतलब यहाँ पे आप लोग कोई भी फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को नहीं मिलता इस फोन में, ना ही फोन के सामने की तरफ, ना ही फोन के पीछे या डिस्प्ले के अंदर। मतलब भाई साहब चलो आपने फेस आईडी बना ली, अच्छी खासी फेस आईडी बना ली, काफी ज्यादा एक्यूरेट और फास्ट फेस आईडी बना ली, पर फिर भी भाई साहब यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर काफी ज्यादा रिलायबल चीज होती है अगर बात करें सिक्योरिटी की। खैर अब जो भी है गाइस आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं अगले रीजन के बारे में, to not buy Oppo find X. So guys यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि Oppo find X में आप लोगों को कोई भी three point five M M audio jack का सपोर्ट आप लोगों को देखने को नहीं मिलता। चलो ठीक है यार, मुझे कोई दिक्कत नहीं है इस बात से, लेकिन मान के चलो मेरे पास उतने पैसे नहीं है कि मैं एक वायरलेस ईयरफोन्स ले सकूं। फिर अगर मुझे फोन को चार्ज करते वक्त ईयरफोन्स लगा के मूवीज देखने, गेम्स खेलना है, जो भी करना है, तो मैं क्या करूं उस टाइम पे? मतलब यार सचमुच मैं पूछ रहा हूँ आप कंपनियों से भी यार मुझे इस बात का आंसर चाहिए, प्लीज बता दो। खैर अब जो भी है आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं अगले रीजन के बारे में, to not buy Oppo find X. So guys यहाँ पे मैं बातें करना चाहता हूँ इस फोन में लगाए गए एंड्रॉइड स्किन के बारे में। और सच बताऊं तो ये आप लोगों के पर्सनल टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। अब हो सकता है यहाँ पे ये चीज मुझे अच्छी नहीं लग रही होगी, आप Oppo के फैन हो तो आप लोगों को ये चीज अच्छी लग रही होगी, लेकिन सच बताऊं तो मुझे सचमुच में ऐसा नहीं लगता कि ज़्यादातर लोगों को ये स्किन अच्छी लगती होगी Oppo वाली, क्योंकि वैसे भी कुछ खास ऑप्टिमाइजेशन ये करते नहीं है अपने फ़ोन्स में। और ऑनेस्टली स्पीकिंग गाइस मुझे तो ऐसा लगता है कि ये आईफोन के आईओएस की फुल टू कॉपी है। खैर अब जो भी है, लेकिन गाइस आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं सबसे बड़े रीजन के बारे में, to not buy Oppo find X. Guys यहाँ पे बात करना चाहता हूँ इस फोन की प्राइसिंग के बारे में। तो मेरे दोस्त वैसे तो आप लोगों को मैंने प्राइसिंग वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दी, फिर भी इस फोन को लेने के लिए आप लोगों को हो सकते हैं अपने एक दो एफडी तुड़वाना पड़ जाए, या फिर ऐसा भी हो सकता है अपने कुछ पुराने फोन बेचना पड़ जाए, या फिर ईएमआई में लेना पड़े, क्योंकि भाई साहब ये इस फोन की प्राइसिंग आप लोगों को साठ हजार रुपए पड़ती है। अब गाइस सच बताऊं तो पर्सनली मुझे इस फोन की प्राइसिंग उतनी भी ज्यादा नहीं लगी, क्योंकि ये जो टेक आप लोगों को ऑफर करता है मुझे नहीं लगता मार्केट में कोई और फोन आप लोगों को ऐसी यूनिक डिजाइन के साथ देखने को मिलेगा। पर फिर भी यहाँ पे अगर Oppo इस फोन की प्राइसिंग पैंतालीस से छियालीस हजार रुपए रखता तब तो भाई साहब डेफिनेटली ये फोन एक मस्ट बाय फोन होता।
सो गाइज ये तो थी कुछ reasons to not buy Oppo Find X। और गाइज अब आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ कि यहाँ पे आप लोगों के क्या थॉट्स हैं, क्या ओपिनियंस है इस फोन के बारे में। सो हाँ गाइज कमेंट जरूर करना। और बस दोस्तों इस वीडियो में इतने ही था। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो यार एक लाइक जरूर करना। और हाँ, चैनल को अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार क्या कर रहे हो, जल्दी से जाओ वो लाल वाला बटन दबाओ सब्सक्राइब वाला, और हाँ उसके बाद उस बेल आइकॉन को भी ऑन कर देना। तो चलो फिर मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।